एक होसला सी की गल करके आया हाँ मेनू कोई लैंता आगी जावेगा पर जदो इमिग्रेशन वाली लाइन दे विच लगा तो मेरे को ले तेही तेही किलो दे दो बैग एक सत किलो दा बैग तेक पिठू बैग जी में तिने मैं मैंनेज करके जदो मेनू पता लगया कि एक वार जानदा कराया ट्रेंदा सौ पॉंड है सौ पॉंड यानि कि इंडिया दा दस्क हजार रात नू दस्क वजे कुछ में उत्थे पुझा पर जदो में उत्थे कमरे दे विच गया मेरे होश उड़ गई मैंनू केंदा विरे भी पच्छी दिन होगे नाकार में ले अना कम है मैंनू समझ नहीं होदा कि हुन इत्थे रहना वी है या कोई दास बारा देना बाद मैंनू कॉल किते होदा नंबर नहीं लगया आज कई महिने होगे मैं मोहुत जिंदल मंजाव दे बनाला डिस्टिक दा रहन वाला हां मैं अपनी कहानी शुरू करन तो पहला एह दसना चांदा हां कि इस मेरी एह कहानी ओह सारे बच्चेयां दे ली ते मापियां दे ली है जो कि एह सोच दिया कि उनना दा बच्चा अपने सुतने पूरे कर दे ली या उच्ची पड़ा एकर अंदे ली बाहर ले मुल्क दे विच चावेगा जिमें की इंगलेंड मेरी भी जंदगी दे विच एक पड़ाव आया पिछले साल स्तंबर 2003 दे विच मेरा विक गोल सी कि मैं अपनी हायर एजुकेशन किसे विदेश दी चंगी यूनिवस इंगलेंड दा जो एजुकेशन सिस्टम है कितना किते इंडिया देनाल मेल भी खांदा है ता मैं पिछले कुछ एक साल तो यानि कि सेप्टमबर 2002 तो ट्राई कर रहा सी इंगलेंड दी कि नाम वार यूनिवस्टी दे विच दाखला लैंड दे लई ते मेरी कोई खुशी दी अगस्तो लेके 9 सप्टमबर तक दा समा जो सी मेरे लिए बड़ा उलजन पर या सी देखते हैं देखते हैं 9 सप्टमबर आ गया मैं फ्लाइट लई ते लंडन 10 सप्टमबर शाम नू चार्क वजे पॉंच गया उथे पॉंचिया ता एक हांसला सी कि गल करके आया हां मे मेरे मायूस जापे पर मेंनू हांसला सी कि मेरी ता गल हो गई है मेंनू ता लेन आई ही जाओगा मेरा दोस्त मैं इमिग्रेशन क्लियर किती ते एरपोर्ट दे अराइवल थे पुझा उथे जाके मैं उसनू कॉल किती पहला उन्हें मैंनू केहा कि मैं ओंदा वे ही ही हां तु वेट कर थोड़ा टाइम मैं 15 वी मिनटली वेट कीती ते फिर मैं दोबारा कॉल कीती देन फिर मैंने उन्हें मैंनू दस्या कि यार मैं कामते बड़ा उल्ज गया मैं तो आ नहीं होना तुसी एद्णा करो एथो नेड़े कोई बस लेलो ते मैं तुनू उड्रेस पे इसदा तुसी उथे पहुंच जाओ मेरे को ले तेही तेही किलो दे दो बैग एक सत किलो दा बैग तेक पिठ्ठु बैग जिने तीमे मैं मैं मैंनेज करके बस स्टेंड ते पुझा इथे बनू बस मिलनी सी जो तो ही मैं बस देवी चड़न लगा था मैंनू पता लगा कि यह थे बस देविच जान देली पहला दो बुकिंग करनी पहनी है तो इनिहाओ यह तो उन्हों सीट बिलूगी भी ताथ उन्हों जो पेमेंट है वो ऑनलाइन करनी पहूँगी या उत्तोद एक ओस्टर कार्ड चालदा है जीदे रही तुसी बस सफर कर सकते हो मेरे को लो अधिविच ओ कोई भी ऑप्शन नी सी मैं उन्हों दुबारा कॉल कीती तो मेनु कहेंदा यहर तुबारा आइवल ते जा मैं टैक्सी दा रेंज कर दाया हूं मैं को एक कांटा उत्ते वेट कीती कांटा बाद में भी दुबारा गल हुई ता पता लगया उसने दस्या की ड्राइवर ने राइड कैंसल करती तुसी एद्दा करो तुसी आप टैक्सी एरेंज करके मेरे को लिथे आ जाओ एनिहाओ मैं टैक्सी स्टेंड ते पुझया मैं तो टैक्सी एरेंज कीती ते मैंने टैक्सी वाले तो फेर वारे पुझया तुसी यकीन मनों कि वो उस टैक्सी दा कराया किना सी उन्हों मिलन दी खुशी ता सी, जदो आपनानों मिल दी खुशी ता हुंदी है, मैं भी खुश सी, पर ये खुशी कुछ का अंट्या लई ही रही, जदो मैं उथे पुझा, मैंनों खुशी सी कि चलो रेंदा हाल हो गया, हुन कल तो पॉलेज दा देखने कि किने जाया जा सक पर मेरे पैरात फुलों जमीन निकल गी, जो मैंनों पता लगया कि इत्थों, जो कॉलेज है मेरा 6 तो 7 का अंट्या दी दूरी ते है, चलो ओ भी कोई गाल नी, दिन देविच 4 वारी कॉलेज जाना है ता पूरे महिने देविच, 10 या 12 वार कॉलेज जाना होया, ता मीन पॉंड या 10,000 पॉंड, संथिंग थोड़े खर्च होंगे, ट्रैवलिंग दे लई, जिड़ा की उत्थे रहके इंपॉसिबल है, ता मैंने यूनिवस्टी ते कोल अकमोडेशन लबनी स्टार्ट किती, एद्दा नहीं सी कि मैं थो लबगी नहीं गया सी अकमोडेशन, इत उत्थे कम मिलना है कि नहीं मिलना हो आप देली एक चैलेंज है, ता मैं प्रैफर किता सी कि एक वरी मैं उत्थे जाके ही ट्रै करूँगा, ता एदा ही मैं उत्थे ट्रै किता, अकमोडेशन देली कि मैं यूनिवस्टी ते जिननी नीडे तो नीडे अकमोडेशन हो सके मिल ता में नू लंडन दे विच एक एरिया हेज है, जिते में नू अकॉमोडिशन मिली, कोई सौक का लांतो बाद, ते में ने किसे दोस्त नू कहा कि प्लीज एक वर जाके तुसी हो अकॉमोडिशन देखा हूँ, एट लास्ट ओ फाइनल हो गई, ते में नू लैंडलोड ने श चार फुट बाई छे फुट दा, जो तो मैं कमरा देख्या, ता मेरे इंडिया दा पूरा कर, अक्खा मुरे आ गया, जेडा का देकर छोटा लग दा सी मेनू मेहल जापन लग पया, ओ चार बाई छे फुट दा कमरा, जीदे विच टाई बाई छे, टाई फुट बाई छे तदा बैटल अगस्ते, डेड़ फुट दी जगा देविची कलमारी सी, तुसी ओदे विची बैठनाया, ओदे विची सोनाया, थोड़े ली ओही जगे जिते तुसी रहोंगे, तो दा कराया सी कुछ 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 साध्डे कुछार सो पॉंड, ओहो पहली रात सी मेरी लंड पर एक जिद सी सुपने आप इछे जान दी, कॉलेज दिया क्लासां स्टार्ट हों देविच कोई दसक दिन सी, ता रात पहे ने सोचिया कि कलू जाके मार्किट भी देखा हूंगा ते कॉलेज जानदा कोई साधन भी देख लूँगा, कि बस रही जाना या ट्रेन रही, ज पहला चैलेज अशुप मार्काड बनाया, वज अनल बनाया, मैं ऑण्याव रेलवे स्टेशन फोझा थे मैं पहला कि ग्थत्यू से कंड्य हान इक टी बहूंग दनेकि जानन था इंडियों दा59, अशुआ hunay यान दू पाकॉण वी दीश्वेंड़ने कालेशन कंप्लीट करनी हुं दिया ते उथे तो नो एक वी आर्पी कार्ड मिल दा है यह ओ इंपोर्टेंट कार्ड है जी ते थोड़ी सारी डिटेल है जो तो तो से कोई भी कम लई इंप्लॉयर को ले जाओंगे तो पहला कोश्चन थो नो थोड़े वी आर्पी कार्ड वरे पुछता है मैं वी यह क्लेक्ट करने लिए यूनिवस्ट्री पहुंचिया पहला दिन एक लंबी लाइन लगी से उथे मेनू एस का हानीदा ओ करदार मिलया जो की एस का हानीदा सब सब्सक्राइब कर वालनू जाना सिते मेने आवदे रूम वालनू ता मैंनू केंदा वीरे नंबर दे दो करदे कोई डिसकेशन ही करनी हुंदी है मैं तो दसना चाना है कि यो बच्चा वार्मी पास करके उत्थे आया सी तन साल दा कोस लेके डिगरी दा ओसे शाम जो तो मै कि यारां वजे मैंने को कॉल आई कि वीरे पच्छानिया मैं ओही बोलता है जो थोनू कॉलेच मिले आ सी जे थोड़े को ले टाइम होवे ता मैं कल थोनू मिले ना सकता है मैं कहा वीरे जरूर आजेओ अगले दिन स्वेरे मैं लैंडलॉड नो पुछया कि मेरे एक दोस्त ने आउना है कि मैं करे बला सकते तैं लैंडलॉड ने बड़ा असानी नल केहा कि तुसी एसाव अवदा इसका अर्थो बाहर ही रखो मैंनू फेर इंडिया दा कार चेते आई जथे मिलना लग गया रहनदा सी एक यार ने आउना दुझे ने जाना माने कदे कुछ नहीं कहा सी मैं एक पानी दी बोतल परी ते जेड़े बास स्टेंड ते हो बैठा सी बास स्टॉप ते हो बैठा सी मैं उत्थे गया मैं बड़ा मयूस सी मैं पुछेया की होया मैंनू कहान दा वी रे वी पच्छी दिन हो गई ना कार में ले आना क्ताम है मैंनू समझ नहीं ओदा कि हुन इथे रहना वी है या इंडिया वापस चला जामा ते मैंनू दा ओभी आप्शन नी लगदा कि इंडिया वापस चले मैं बड़ा ह्रान सी वी पच्छी दिन चे कार्णी मिलहता यह इंडिया यह रह कितjour है यह न पूरी दुनिया ने गुंदा है, सड़ वाहे गुरू, मैं भी पच्ची देना तो गुर्दवारे विच रह रहे हैं, गला ना सिलसला चालदा रहा, शाम हुई, ओ वापस चला गया, ये सिलसला रोज चालदा हो, मैंनू फोन करदा हो, ओ आ जानदा, मैं कोशिश करदा तो न मैंनू कॉल आई, बड़ा खुश सी, मैंनू कहनदा, वीरे एक शिफ्ट मिलगी, रेस्टोरेंट दे, विच शाम नू जाना है, ते कल मैं शिफ्ट भी हो गया, मैंनू कर मिल गया सी, खुश सी हो, उद्धू अगले देन भी साठी गल नी हुई, मैं भी कुछ बीजी रहा, ते मैं ए सोचया, कि शायद फोन इसली नहीं आया, कि कामते गया होना तक क्या होना, पर फिर मैं शाम नू उसनू फोन केता, बहुत मायूसी, फोन चकन सारी, मैंनू कहनदा, विरे मैंनू आया लग दे, या ता मैं इंडिया वापस चला जावा, या मैं मर जाओ, मेरे पैर जो ही होया हो, मेरे को ले आया, असी गल करनी स्टार्ट केती, ता उने मैंनू दस्या वीरे मैं कमते गया सी, स्वेर तो लया कि शाम तक मैं ऐसे चाज सी, पर जो तो कमते पुझा ता उनने कहता कि आज ता सानो लोड नी, जो शिफ्ट दी लोड पाई कालू ब्ला लागे, ते जो तो मैं कमरेज शिफ्ट होया सी, मैंनू चाहा सी कि चल रहन नू था मिल गी, मैं टेस्को तो कुछ समान खरीद के ले गया सी, वी चलो आज खाना आप बनाऊंगा, जो श्याम नू साड़े के साथ वज़े खाना बनाने लग गया, ता लैंड लॉड ने मैंनू केहा कि 400 पंजाब पॉंड देविच किचन नाल नी मिल दी, तुसी अथियाफ दी रोटी नी बना सकते, मिननू कैंदा विरे मा इनिक चेते आई, कि जी कारदा सी, पाच जिके मा गोले बाग जाना पर आप्शन नी सी, मेरे नाल दे कमरे देविच दो पंजाबी परा रहन दे सी उननाने सारी गल बात सुनी, ता अठक वजय मेनू दो रोटियां देके, पर मेरी लैंडलोड ने आके उननानू केहा, कि तुसी एदा रोटी देके, मेरे करदा सिस्टम खराब कर रहे हूं, या ता इनू कहो कि रोटी बार खाके आया करे, या मेनू 180 पॉंड देवे मैं फ एक कहानी हरे को उस बच्चे दी है, जो उथे जानदा है, शुरुवाद दे स्ट्रगल ने, बट अगले दिन मेनू को कॉल आया, कहानी दे विच इथे, फेर एक मोड आया, मेनू फोन आया, मेरे माता जी बिमार सी, कि तो उननू वापस इंडिया ओना पहनाया, मैं अगले दितना कि विरेता इंडिया जाके पता लगोगा, अगले दिन मैं इंडिया आ गया, माता बमार सी, काफी दिन उलजय रहा, कोई दास बारा दिना बाद मैंनू कॉल कितियो दा नंबर नी लगया, अज कई महिन्ने हो गई, ना मैं इंगलेंड गया ते ना ओं इंडिया आया इस तो पहला जो शुरुवात सी, दौर सी, ओ ओ स्ट्रगल दा सी, जो की इंगलेंड दी सी, ओ ओ स बच्चे दी सी, जो वार्मी करके गया, इस तो बात जो स्ट्रगल शुरू होया, वो मेरा होया इंडिया आके, मैं हरान सी, लोका ने, मैंनू इन्नेक मेने दिते, की तू वापस क्यों आ गया, कार्द्या दे पैसे खराव करते, पहला सोचके नहीं गया की कार्द्या तो रहनी होना, मेरे को लिए ना गलनदा कोई जवाव नहीं सी, मैं सोचिया, ना ता लोग उत्थे स्ट्रगल करने देया ना इत्थे स्ट्रगल करने देया, समा बीत गया, मैं जो शायद बहुत खाब रख देने, बहुत सुपने रख देने कि बाहर ले मुलकाच जाके चंगी पड़ाई करके बड़ा चंगा जीवन होगेगा, हुंदा भी है ते हो भी जावेगा, नित्ता नुं राधा हुंदियाने, बट जे तुसी चंगी प्लैनिंग करके नहीं जा पर वो कोई हाल नहीं, क्योंकि गल्त स्टेपर चकंदे बाब जूद भी जो थोड़े मापनों ने करजा लेके तो नो उथे पे जाया और ले नहीं जाना, ता थोड़े कोई एक कोई आप्शन बाच दी है, चाहे ता स्ट्रगल उथे कर लो, चाहे स्ट्रगल इंडिया चा कर लो, होर कोई रान, मैं सिर्फ इनना ही कहना चाहा, कि जोदो भी तुसी कोई planning करो, चाहे England दी करो, चाहे Canada दी करो, proper plan करो, उन्हों research करो, एंड दे विच मैं इनना ही कहना चाहा है, कि जो जो योज़्चोग दा प्लैटफोर्म है, एक बड़ा ही वदिया प्लैटफोर्म इत्ते में लग दैं कि कई लोग का उन्हें जिंधगी मिल दी है कई लोग उन्हें बंदा प्रपस्स ना ही कोई marketing टें ना ही कोई चैनल ऊपीज शाइद इन्हाद भी नहीं होएगा इत्ते किन्ने ही बचे ऑंदे होंगे जो इत्तों अपनी जिंदगियां बनाकर जाने होंगे ते किन्ने ही मेरे वर्गे ए लोग होंगे जो लोग का नूँ शायद थोड़ा बहुत गाइड कर सकन कि जदो तुसी अपने सुपने पूर्य करन जाओ तो उससुपने आनू एक प्लैनिंग दे नाल जाओ ते एंड दे विच मैं जोश्रोगता तानवाद करना या कि उन्ना ने साधे वार के बचियां दे लिए ते साधे वार के लोकां दे लेई ए प्लैटफॉर्म ओपन रख्या इस वीडियो बारे अपनी राए कॉमेंन सेक्षिन विच सानु दसो अधे आपड़े मित्रा नाल एफ वीडियो शेयर करना ना पूलियो